The Nirmaan में आप सभी का स्वागत है। आइए डिस्कस करते हैं आज की करंट अफेयर्स। आज का प्रमुख दिवस है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, जो कि 22 मई को मनाया जाता है। इस वर्ष 2023 की थीम है, हम आधारशिला के रूप में जैव विविधता संसाधनों के साथ सभ्यताओं का निर्माण करते हैं। From agreement to action, build back biodiversity. पहला प्रश्न है, सरकारी प्रतिभूतियों की नीलामी कौन करता है? ऑप्शन ए कैबिनेट सचिवालय, ऑप्शन बी वित्त मंत्रालय, ऑप्शन सी भारतीय रिजर्व बैंक, ऑप्शन डी भारतीय स्टेट बैंक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारतीय रिजर्व बैंक। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। भारत सरकार ने मूल्य आधारित नीलामी समान मूल्य विधि के माध्यम से सात हजार करोड़ रुपए अंकित की अधिसूचित राशि के लिए सात दशमलव एक सात प्रतिशत सरकारी प्रतिभूति दो हज़ार तीस, मूल्य आधारित नीलामी समान मूल्य विधि के माध्यम से बारह हजार करोड़ रुपए अंकित की अधिसूचित राशि के लिए सात दशमलव चार एक प्रतिशत सरकारी प्रतिभूति दो हज़ार छत्तीस और मूल्य आधारित नीलामी विविध मूल्य विधि के माध्यम से बारह हजार करोड़ रुपए अंकित की अधिसूचित राशि के लिए सात दशमलव चार जीरो प्रतिशत सरकारी प्रतिभूति दो हज़ार बासठ की बिक्री पुनर्निगम करने की घोषणा की है। ये नीलामियाँ भारतीय रिजर्व बैंक मुंबई कार्यालय फोर्ट मुंबई द्वारा 26 मई 2023 शुक्रवार को संचालित की जाएगी। नीलामी हेतु प्रतिस्पर्धी और अप्रतिस्पर्धी दोनों बोलियाँ भारतीय reserve bank core banking solution e Kuber प्रणाली पर इलेक्ट्रॉनिक प्रपत्र के माध्यम से होगी। दूसरा प्रश्न है, श्री शरत बाबू जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? पहला अभिनेता, ऑप्शन बी राजनेता, ऑप्शन सी समाज सेवक, ऑप्शन डी वैज्ञानिक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अभिनेता। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने वयोवृद्ध अभिनेता श्री शरत बाबू के निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया है। शरत बाबू ने तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ सहित हिंदी भाषा की फिल्मों में काम किया। उन्होंने अपने करियर में 200 से ज़्यादा फिल्मों में अपनी एक्टिंग से दर्शकों का मनोरंजन किया था।
Grand Companion of the Order of Logohu G C L से किसे सम्मानित किया गया? Option A Shri Narendra Modi, option B Shri Jagdeep Dhankhar, option C Shri Nirmala Sitharaman, option D Shri मरो मनोज सिन्हा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्री नरेंद्र मोदी। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। पापुआ न्यू गिनी की राजधानी पोर्ट मोरेस्बी स्थित गवर्नमेंट हाउस में आयोजित एक विशेष समारोह में पापुआ न्यू गिनी पीएनजी के गवर्नर जनरल महामहिम सर बॉब डॉडे ने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Companion of the Order of Logohu GCL से सम्मानित किया। इस सर्वोच्च नागरिक सम्मान को प्राप्त करने वाले व्यक्ति को चीफ की उपाधि दी जाती है। अगला प्रश्न है, समुद्री देश, समुद्री क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाने पर विचार विमर्श करने के लिए चिंतन शिविर की शुरुआत कहाँ हुई? Option A Gujarat, option B Kanyakumari, option C Goa, option D Kerala. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी केरला। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने केरल के मुन्नार में अपने बहुप्रतीक्षित दो दिवसीय चिंतन शिविर की शुरुआत की। इस शिविर की अध्यक्षता एवं उद्घाटन केंद्रीय पतन पोत परिवहन और जलमार्ग तथा आयुष मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने की। अगला प्रश्न है, पन्ना कृषि कॉलेज कहाँ स्थापित किया गया? Option A Jabalpur, option B Ludhiana, option C Jaipur, option D Gujarat. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जबलपुर। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर के अंतर्गत कृषि महाविद्यालय पन्ना के भवन का भूमि पूजन मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान व केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा किया गया। उन्नीस में स्थापित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय ने कृषि शिक्षा व अनुसंधान में विशेष योगदान प्रदान किया है। अगला प्रश्न है O N D C elevate कार्यक्रम क्या है? ऑप्शन ए सेना द्वारा अभियान, ऑप्शन बी वित्त मंत्रालय का अभियान, option C e commerce ecosystem, option D वैज्ञानिक अनुसंधान। इसका सही उत्तर है option C e commerce ecosystem.
आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण और वस्त्र मंत्री श्री पीयूष गोयल ने बेंगलुरु में O N D C elevate कार्यक्रम में अपने वर्चुअल संबोधन के दौरान कहा कि देश के मौजूदा ई कॉमर्स इकोसिस्टम का लोकतंत्रीकरण करने के लिए open network for digital commerce O N D C बनाया गया था। अगला प्रश्न है, जनगणना भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? Option A Chandigarh, option B Jammu Kashmir, option C Paschim Bengal, option D New Delhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नई दिल्ली। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने आज नई दिल्ली में जनगणना भवन का उद्घाटन किया। श्री अमित शाह ने जन्म और मृत्यु पंजीकरण के लिए वेब पोर्टल जियो फेंसिंग के साथ अपग्रेडेड एसआरएस मोबाइल एप्लीकेशन और जनगणना प्रकाशनों की ऑनलाइन बिक्री के वेब पोर्टल का भी शुभारंभ किया। केंद्रीय गृह मंत्री ने जनगणना संग्रह 1981 से आगामी जनगणना का भी विमोचन किया। अगला प्रश्न है, आईएसओ कोपोलको की वार्षिक पूर्ण बैठक के चौवालीसवें संस्करण कहाँ संपन्न होगा? Option A Dehradun, option B New Delhi, option C Paschim Bengal, option D Shimla. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। आइए इसकी व्याख्या समझते हैं। भारत 23 से 26 2023 को नई दिल्ली में प्रतिष्ठित आईएसओ कोपोलको की वार्षिक पूर्ण बैठक के चौवालीसवें संस्करण की मेजबानी कर रहा है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग, उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण और कपड़ा मंत्री श्री पीयूष गोयल करेंगे। कोपोलको की अध्यक्ष सुश्री सैरी टेंटन, आईएसओ के महासचिव श्री सर्जियो मजिका और आईएसओ के अन्य उच्च अधिकारी भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। आईएसओ कोपोलको या उपभोक्ता नीति पर समिति मानकीकरण प्रक्रिया में उपभोक्ता हितों का बढ़ावा देने और मानकों को उपभोक्ताओं की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए विकसित किया जाना सुनिश्चित करने के लिए जिम्मेदार अंतर्राष्ट्रीय संगठन की एक समिति है। धन्यवाद।